Welcome all, I am Stuti. आज हम क्लास एट का तृतीय पाठ पढ़ेंगे डिजीभारतम्। डिजीभारतम् हमें इस पाठ के अंदर कुछ इस प्रकार से चीज़ें बताई जा रही हैं कि जो हमारा भारत है वो बिल्कुल डिजिटल हो चुका है। आजकल के दौर पे आप देख रहे होंगे कि एक क्लिक करते ही सारी चीज़ें हो जाती है, चाहे वो बैंक स्टेटमेंट ही क्यों ना हो, चाहे वह ऑनलाइन शॉपिंग ही क्यों ना हो, सारी चीज़ें इंटरनेट द्वारा ही हमारे जीवन में ऑल टोटली सारी चीज़ें इसी प्रकार हो रही हैं। तो हम चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं। अतः संपूर्ण विश्व मतलब पूरे विश्व में डिजिटल इंडिया, जो पूरा विश्व है वो डिजिटल इंडिया इतस्य चर्चा श्रूयते, मतलब इसमें क्या है, इसकी चर्चा सुनने को मिलती है। अस्य पदस्य कः अभावः, इसका जो यानी अर्थात जो इसका अभाव है, डिजिटल इंडिया जो ये शब्द है इसका क्या अभाव है, क्या मतलब है। मनसी जिज्ञासा उत्पद्यते, इसमें बोल रहे हैं जो मानव होते हैं, जो मन, जो हमारा मन होता है, उनकी क्या होती है, जिज्ञासा को उत्पन्न होती है, इससे जिज्ञासा उत्पन्न होती है। काल परिवर्तनेन, काल में जो परिवर्तन के साथ साथ सह मानवस्य, काल परिवर्तन के साथ साथ मानवस्य आवश्यकताएं अपि, जो मानव की जो आवश्यकता है उनमें भी परिवर्तन, मतलब उनमें भी काफ़ी सारे चेंजेस आए हैं। प्राचीन काले ज्ञानस्य आदान प्रदान मौखिक आस्ति, बोल रहे हैं प्राचीन काल में यानी पहले के समय में जो ज्ञान लोग जो लेते थे, मतलब जो ज्ञान अर्पित करते थे, उसका आदान प्रदान मतलब उसका लेन देन मौखिकम, मौखिकम मतलब होता है सुनने से, मौखिकम आस्ति, मौखिक सुनने के दौर से शुरू किया जाता था, किया जाता था। विद्या चा श्रुति परंपराया गृहातुमस्य, और जो विद्या थी वो मतलब सुनने के उससे ही ग्रहण की जाती थी, सुनकर ही ग्रहण की जाती थी। अनंतरम तालपत्रोपरि भोजपत्रोपरि च लेखन कार्य आरंभम, इसके बाद अन्यथा इसके बाद क्या हुआ, तालपत्रोपरि, तालपत्र जो है, भोजपत्र है, इनमें लेखन कार्य आरंभ होना शुरू हुए। परिवर्तनी काले करगदस्य, इसके बाद और भी परिवर्तन हुए। फिर क्या हुआ, करगदस्य मतलब जो कागज है, लेखना, लेखन्या, उस पर लिखना, च आविष्कारेण सर्वशामेव मनोगताम भावाम, इस पे क्या हुआ, कागज के आविष्कार हुए जिस पे कागज पे लिखना शुरू हुआ। करगदोपरि लेखनम प्रारंभ, और कागज पर लिखना प्रारंभ हो गया। तक्कणयंत्रस्य आविष्कारं तु लिखित सामग्री टिकती सती बहुकाल्य सुरक्षित अतिष्ठिता। फिर बोल रहे टक्कण, मतलब इसका मतलब है कि जो हमारा वो है टाइपराइटर, टाइपराइटर का आविष्कार हुआ। फिर उसके द्वारा काफ़ी सारी चीज़ें लिखिता मतलब टंकिता करी गई मतलब टाइप करना शुरू की गई। टंकिता मतलब है टाइप करना शुरू करी गई। वैज्ञानिक प्रविधि प्रगति यात्रा पुनरपि अग्रगता और वैज्ञानिक रूप से जो भी सारी चीज़ें थी हमारी, वैज्ञानिक तकनीकियाँ जो थी वो सारी धीरे धीरे अग्र मतलब बढ़ती चली गई। उन्होंने अपनी आगे बढ़ने की गति पकड़ते चली गई। अद्य सर्वाणि कार्याणि, इसके बाद सारे विश्व मतलब सारे काम जो थे संगणकन्य नाम यंत्रेण साध्यतानि भवति। इसके बाद क्या हुआ कि जो संगणक नाम केन मतलब बोल रहे हैं जो कंप्यूटर जो था, कंप्यूटर आया इसके बाद और इसके बाद जितने भी काम थे वो सारे कंप्यूटर द्वारा द्वारा किए जाने लगे। समाचार पत्राणि, पुस्तकानि च कंप्यूटर माध्यमेन पठ्यन्ते लिखन्ते च। समाचार पत्र जो थे और जो पुस्तकें थी वो उसी द्वारा छपने लगी और कंप्यूटर द्वारा ही पढ़ने व लिखी जाने लगी। कर्गदोपयोग्य वृक्ष उपयोगेन वृक्षाः कर्तयन्ते स्म। और इस प्रकार क्या हुआ कि जो कर्ग मतलब जो कागज़ था उसकी वजह से पेड़ों की कटाई कम होने लगी। परम संगणकस्य अधिकाधिक प्रयोगेण वृक्षाणां कर्तनेन न्यूनता भविष्यति इति विश्वासः। और इसमें ये बोल रहे हैं कि जिस प्रकार जो कंप्यूटर का अब जो काम सब कुछ चीज़ें कंप्यूटर द्वारा शुरू हो गया है तो इससे बोल रहे हैं हमारे भविष्य में इस चीज़ ये चीज़ विश्वास दिलाती है कि आगे जाके हमारे पेड़ों की कटाई शुरू मतलब पेड़ों की जो कटाई है वह कम होगी और हमारे वातावरण में काफ़ी सारी अनेन पर्यावरण सुरक्षा दिशि महाम उपकारम भविष्यति और हम एक तरीके का उपकार कर पाएँगे अपने पर्यावरण के ऊपर। अधुना आपणेन वस्तुक्रयार्थेन रूप्यकाणाम् अनिवार्यता नास्ति। फिर बोल रहे हैं इस प्रकार जितनी भी वस्तु जो थी हमारी वो रुपयों द्वारा ना लिए जाने लगी, वो मतलब पैसों से ना लेकर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड इत्यादि मतलब इन दोनों चीज़ों जो हमारा डेबिट कार्ड और जो क्रेडिट कार्ड है इनसे ये चीज़ लेना शुरू हो गई। सर्वत्र रूप्यकाणां स्थानं गृहीतवान् और पैसों की जगह जितने भी हमारे जो हम कैश पेमेंट किया करते थे उसकी जगह हमारे हर जगह डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से ही सारे काम होना शुरू हो गए। वित्त कोशस्य बैंकस्य जितने भी हमारे मतलब बोल रहे हैं वित्त कोश से जो हमारे बैंक हैं चापी सर्वाणि कार्याणि संगणन्ते संपाद्यन्ते और हमारे जितने भी बैंक हैं वहाँ पे भी सारे काम कंप्यूटर द्वारा किए जाने शुरू हो गए। जितने भी हमारी कैश पेमेंट्स होती हैं, रिकॉर्ड्स वगैरह रखे जाते हैं, वो सभी चीज़ें। बहुविद्या अनुप्रयोग और क्या होने लगा, हमारे फ़ोन के अंदर भी काफ़ी सारी ऐप्स, पेमेंट के ऐप्स लाइक पेटीएम और फ़ोन पे, ऐसी सारी चीज़ें भी मुद्राहीना विनिमयाय कैशलेस, मतलब इसका मतलब है कैशलेस ट्रांजैक्शन जो थी वो होना शुरू हो गई। बिना पैसा दिए हाथ से हम रुपया नहीं देते हैं, बट वो कार्डों के द्वारा और ऐपों के द्वारा ये काम करना शुरू हो गया। कुत्रापि यात्रा करणीयं भवति। अब पहले के समय में क्या होता था, जब हमें कहीं पे भी रेल यानम यात्रा पत्र से हमें क्या रेल में अगर कहीं यात्रा करनी है तो हमें वहाँ की टिकटों के लिए हमें पत्र मिला करता था, हमें वो संभाल के रखना पड़ता था। वायुयान यात्रा पत्र से, और वायुयान में अगर हवाई जहाज़ की सैर करनी है तो उसके लिए हमें पत्र रखना पड़ता था, प्रिंट आउट्स रखने पड़ते थे। अनिवार्यता अध्ययन नास्ति, और अब ये सब चीज़ें अनिवार्य है, मतलब अब इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती, अब यही सब चीज़ें हमें फ़ोन में अपने मिल जाती है। सर्वाणि पात्राणि अस्माकं चल दूरभाषयंत्र, और इसके साथ साथ सारे हमारे पत्र जो भी थे हमें वो ईमेल द्वारा आना शुरू हो गए। जैसे कि हमारे कोई भी कॉलेजेस के हैं या फिर कोई भी स्कूल्स के डॉक्यूमेंट्स हो गए या फिर कोई भी चीज़ें हो गई, उसके सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे ईमेल द्वारा ही हमारे फ़ोन में आने लग गए। इति स्थाने सुरक्षितानि भवानी भवन्ति यानि संदेश वयं सैकड़ों यात्रा आनंद गृहीतम। और इसके साथ साथ ये एक ये फ़ायदा भी हुआ कि हम पहले हमें क्या थी वो कागज़ों को संभालना पड़ता था और ये सब चीज़ें क्या है हमारे फ़ोन में ही सुरक्षित रहने लग गई और काफ़ी सारी चीज़ें क्या है उन चीज़ों के काफ़ी सारी चीज़ों ने इनने ही फ़ोनों ने ही क्या ले ली, जगह ले ली। चिकित्सालय और हमारा डॉक्टर्स का उपचार रूप्यकाणि, उनसे उपचार कराने के लिए जो भी पैसा देना पड़ता है वो भी फ़ोन द्वारा होना शुरू हो गया, उसमें भी हमें कैश की ज़रूरत नहीं पड़ती। सर्वत्र का कार्ड माध्यम, और क्या है ये सब चीज़ें कार्ड माध्यम से ही चलना शुरू हो गई। ई बैंक माध्यम, ई बैंक द्वारा शुल्क प्रदान तु शक्यते, और जितनी भी जैसे डॉक्टर्स की जो फ़ीस वगैरह शुल्क हमें देना होता है वो सब चीज़ें ही कार्ड माध्यम से चलने लग गई। तद्दिनं नातिदूरम, वह दिन अब दूर नहीं है, यदा वयम हस्ते एकमात्र चल दूरभाष्ययंत्रदायम। वह दिन बोल रहे हैं कि वह दिन अब दूर नहीं है जिस दिन हर किसी के हाथ में एकमात्र चल दूरभाष्य मतलब एक तरीके का पूरा अच्छा मोबाइल फ़ोन सबके हाथों में दिखने लगेगा। सर्वाणि कार्याणि सद्यन्ते समर्था भविष्यामि, और यही चीज़ बोल रहे हैं कि भविष्य में वो दिन दूर नहीं है कि सबका जो भी ऑल टोटली जितने भी वर्क जितना भी काम है वो सारे ही हमारे फ़ोनों द्वारा हुआ करेंगे। वस्त्र पुटके रूप्यकाणाम् आवश्यकता न भविष्यति। भविष्य में हमें कभी भी अपनी वस्त्र पुट के मतलब जेब के अंदर हमें पैसा रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पासबुक, चेकबुक इत्यनयोः आवश्यकता न भविष्यति। पासबुक जो होती है और चेकबुक जो होती है उसकी भी हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी भविष्य में। पठनार्थ पुस्तकानां समाचार पत्राणाम अनिवार्यतः और हमारे पढ़ने के लिए काफ़ी सारी किताबें, पुस्तक और समाचार पत्र भी हमें कहाँ पे है, उनकी भी हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कागज़ के उसमें हमें सब चीज़ें फ़ोनों में मिलेंगी। और अपरिचित मार्गदर्शक ज्ञानार्थ मार्गदर्शकस्य मानचित्रस्य आवश्यकतायाः अनुभूति अपि भविष्यते। और हमारे भविष्य के अंदर हमारे जो मार्गदर्शक हमें मार्ग दिखाने के लिए, भटके हुए मार्ग को दिखाने के लिए मानचित्र की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो भी हमारे फ़ोन में ही अवेलेबल होगा और है। एततः सर्व एकेनैव यंत्रेण कर्तुम। और ऐसे ऐसे काफ़ी सारे यंत्र हमारे फ़ोन में ही मिलेंगे। शाकादिक्रयार्थ फलक्रयार्थ विश्राम गृहेषु हमारे शाक सब्जियाँ सब्जियाँ मतलब फल फल जैसी चीज़ें विश्राम गृहेषु कक्षम सुनिश्चित कर्तुं गेस्ट हाउस टाइप जैसे होटल में कोई भी रूम है, उस चीज़ की भी बुकिंग करने के लिए हमें कागज़ों की चिट्ठे जो होते हैं, उन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या हमें वो चीज़ वहाँ जाकर नहीं करनी पड़ेगी। चिकित्सालय शुल्क प्रदातु, चिकित्सा डॉक्टर्स को भी शुल्क फ़ीस देने के लिए विद्यालय, महाविद्यालय चापी शुल्क और हमारे कॉलेजेस की और हमारे जो स्कूलों की फ़ीस होती है, शुल्क जो होता है, वो हमें प्रदान करने के लिए किम बहुना दानमपि। और यहाँ तक कि ये बोल रहे हैं कि यहाँ तक कि दान देने के लिए भी हमें हमारा जो चल दूरभाष यंत्रम है, उसकी ही ज़रूरत आजकल मतलब सही रहेगी। दान देने के लिए भी फ़ोनों का ही इस्तेमाल होगा। डिजीभारतम् अस्यां दिशि वयं भारतीय द्रुतगत्या अग्रसरम। और इसी प्रकार हमारा जो भारत है वो पूरा डिजिटल भारत बन चुका है और आगे आगे वो इसी प्रकार हमारा जो भारत है वह बढ़ता रहेगा। इसी के साथ हमारा Class-8 का तृतीय पाठ डिजीभारतम कंप्लीट होता है। और वीडियो पसंद आए तो like, subscribe, share and comment करना ना भूलें। With this thank you so much.